मुझकार दोस्तों पहुनवाई करेम आपका स्वागत है आज का पर टपिक है फंक्शन्स और फंक्शन्स में आज पूरा इंट्रोड़क्शन आपको मैं बता रहा हूं इसका ये वीडियो ज्यादा बढ़ा नहीं होगा लेकिन जो भी मैं इसमें बताने वाला हूं वो बहु कर रहा हूं मैंने आपका मैच सेकंड का वीडियो इसलिए अप्लोड नहीं किया क्योंकि मैं चाहता हूं कि पहले फंक्शन प्लेयर हो जाए क्योंकि सेट सेट्स और रिलेशन्स का जो टॉपिक है उससे पूरी तरह से कनेक्टेड ये टॉपिक है और इसके लिए मैं इसको और पार्ट करेंगे ठीक है क्या होती है विए देखें कि definition मैंने यहाँ पर explain करके रखे है आपके लिए लिखके रखा है क्या देखके रखा है कि यह function f from set a to set b okay एक function set a से set b क्या होता है is a relation which associates each elements of a to unique or exactly one element of b मतलब क्या बोलना चाहता है मतलब यह बोलना चाहता है कि अगर आप किसी function की relation की बात कर रहे हो तो अगर आपके पास में कोई function है कोई आपके पास में यहाँ पर कोई set a है sorry कोई set है यहाँ पर दूसरा set है यहाँ पर और आप जब इसको connect कर रहे हो ठीक है आप जब इसको connect A to set B is a relation which associates each element of A, each element of A, each element मतलब A का एक भी element खाली नहीं रहेगा, ठीक है, ऐसा नहीं होगा, ऐसे नहीं आप नहीं सकते कि यहाँ पर A लिख दिया, यहाँ पर 4 लिख दिया, तो एक element खाली रहेगा, तो यह फिर function नहीं होगा, ठीक है, बात समझ लो, क्या बोलता है, each element of A is associated to unique element of B, तो B के unique element से वो connect हो exactly one से वो connect हो, ठीक है, अगर ऐसा हो जाता है, इससे एक दूसरे वाले से और connect हो जाता है, इस तरह से भी हो जाता है, तो फिर वो भी function नहीं होगा, ठीक है, function होने के लिए दो बाते ध्यान अतना, number 1, कि set A का, set A का हर element set B से connect होना चाहिए, every element, okay, every element connect होना चाहिए, पहली बा से नहीं होगा connect, okay, दो से नहीं होगा, क्योंकि अगर दो से connect हो जाएगा, तो फिर वो clear नहीं हो, वो definition में हमको क्या बोल रहा है, ध्यान से सुन, समझ लो, वो definition में बोल रहा है, a function from set A to set B is a relation which associates each elements of A, element, A के एक element, to unique or exactly one element, बहुत ध्यान रहता है, exactly one element, why, okay, in set B, ठीक है, त basic definition, उसके बाद हमको यहाँ पर क्या देके रखा है, उसके बाद हमें यहाँ देके रखा है, that, then, element Y is expressed as Y is equal to Fx, Y is equal to Fx, function को इस तरह से आप बताओगे, Y is equal to Fx होगा, ठीक है, Y is equals to Fx, पहली बात होगे, उसके बाद आगे आते क्या बोलता है, Y is the image of X under F, okay, होगे, Y क्या होगा, भई, set X जो है, sorry, X जो है, और Y, यह से कहने होगे, तो Y क्या है, Y होगा image, Y को हम क्या कहेंगे, image कहेंगे, और जो elements इधर के, इनको क्या कहते हैं, pre-image कहते हैं, ठीक है, वो pre-image होते हैं, ठीक है, तो क्या देके रखा है, Y is the image of X under F, and such as a function exists, A is called the domain, and set B is called the co-domain, मतलब अगर मेरे पास मैं, यहाँ पर मैं दो इस तरह से बना लूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर दो यह बनाओ, एक मिट रूगे, यह एक मैंने यहाँ पर बनाया, ठीक, ओके, और दूसरा भी मैं यही पर बना लेता हूँ, इसी तरह से, यह मैंने बना लिया, ठीक है तो यह क्या बोल किया रहा है, यह बोल रहा है, यह जो सेट A और सेट B होगा, यह सेट A होगा, और सेट B होगा, तो सेट B क्या होगा, यह हाँ पर सेट A के लिए क्या बोल के रखा है, कि सेट A is a domain, यह जो होगा यह इसको पूरा domain कहते हैं, ठीक है, सेट A, और यह क्या यह code domain होगा ठीक है code domain होगा फिर range कुंछ से होगी range वह उती है जो B में A से connected हो अगर रेखा था element छूड गया तो फिर जो बचे वह element connected हो वही हम लेते हैं हमने range में किया यह ठीक है तो इस तरह से है बहुत simple है कुछ भी difficult नहीं है अब दिखें आपके एक्स बुक में कुछ एक्जाम्पल्स देखे रखें क्या बोलता है for example examine the following relations which are given by the arrow in the line segments okay line segments arrow में देखे रखें जॉइनिग elements to offset a to set b okay यह पहली वाली बात है अभी क्या बोलता है यहां पर अगर देखा जाए तो r1 is a well defined function अब ऐसा क्यों लिखा है क्यों फंक्शन है कारण नंबर एक कि एक के जित्रे elements है वो unique elements से connected है ठीक है एक के जो elements है वो unique elements से connected है ठीक है देखे दो elements यहांका एक element 2 से connected नहीं होगा ध्यान रखना है यहांका एक elementsThose setड के element यहांके दो element से connect नहीं होगा यह नहीं होगा यह नहीं होगा ऐसा नहीं होगा क्योंकि क्या बोलता है कि every element in set a is related connected to unique and exactly one element है यह 1 से sir्व होगा अब आप बोलेगे यहा पर तो यह दोनों मिलके इदर करेक्ट हो रहे तो यह अलग बात है यह जब अससे हो सकते हैं set e के 2 जो है set a में ये जो 2 है set a में ये जो 2 है ये 1 से correct हो सकते है पर ये अधर का 1 इधर के 2 से correct नहीं हो सकता तो ये एक well defined set है पहला वाला well defined set है चलिए इसमें आगे आते हैं आगे देखे रखढ़ हमको R2 R2 में क्या है भही हमको क्या बोला है definition फिर सेट के जो function की definition जाते function की definition बोलती है कि each element of a is related to exactly one element of b अब each element देखो यहाँ पर d छूड़ गये है d छूड़ गया तो फिर यह relation होगा यह function होगा no okay यहां लिखो r2 is not a function यहां क्या लिखेंगा यहां लिखिए that is r2 is not a function अब function क्यों नहीं होगा because यहां का जो डी है वो connected नहीं है इधर के किसे element से वहीं आपको देखे रखा आप इस नौट function because the element d in set a is not associated to any element in b ठीक है तो यह function नहीं होगा हमने यह जो किये function है चलिए अगले वाले पर आता है आर्थ्री भी अब आर्थ्री में क्या हो रहा है देखे मिनने आपको क्या बताया था कि connect करते समय एक से आप do ko connect नहीं कर सकते मिनने आपको बताया था ऐसे ली चलेगा तो यहां आप देखिए यह जो एक ए यहां पर आप लिखेंगे आर 3 इस नॉत फॉंक्शन ठीक है यह फंक्शन नहीं होगा आर्टी इस नट इस नॉट फॉंक्शन आप क्यों नहीं होगा करण दे के रहा है और सानौ नॉट फ़ंक्शन बिकॉस of element A in A is associated to two elements in B function की definition को समझ लीजे function की definition क्या बोलती है कि each element of A is associated to exactly one element of B ठीक है A के भी सारे element आना चाहिए और वो B से connect होना चाहिए single से वही दो मिलके एक से connect हो सकते हैं मतलब A के जो दो elements है वो B के यहां पर ऐसे connect हो सकते हैं लेकिन जो A का एक element है वो ऐसा दो जगह पर connect नहीं हो सकता यह हो सकता है पर यह नहीं हो ठीक है ऐसा है ठीक चलिए हम इसमें आगे बढ़ते आगे देखे रखा है relation which defines a function f from domain A to domain B is often given by an algebraic rule अब देखो है जो function है function को मैंने यहां पर आपको डाइग्राम से बताया है तो इसका एक algebraic rule भी होता है अब वो क्या होता है उसमें types क्या होता है यह तो हमने देखा है रूल के से होते हमने देखा था ना कि f of x is equal to 2x plus 1 तो 2x plus 1 क्या भई एक सगर यह एक होगा तो यह कित्ता हो जाएगा यह 3 हो जाएगा इदर आप जो सेट A में है सेट A में आप इदर वन लेगे तो सेट B में वो 3 आएगा सेट A में आप जो लेंगे तो जरी पाच आएगा इस तरह से करेक्ट हो गए ठीक है यह इसको मैं इस तरह से होता है ठीक है ऐसा है चलिए एक काम करते हैं इसमें आगे बढ़ते हैं टाइफ ओर फुंक्शन में हमाते हैं आएं दूस्तों टाइफ और प्राकार और यह जो पहला प्रकार यह जिसको 115 हो यह जिसको FOR casino 1 गए व्रकार इन टीज ओ पार इसको जो Hella तो वन अब जैसा नाम है वन टू वन वैसे ही है अब फंक्शन F from set A to set B is set to be one to one if distinct elements in A have distinct images in B A के जो elements है वो B से single single element single single element से connected होंगे तो वो क्या हो जाएगा वो injective हो जाएगा injective function बोलेंगे उसको या फिर उसको हम क्या बोलेंगे one to one जैसा नाम है कि इधर के जो one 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 है इधर के one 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 से connect हो जाए ऐसे ठीक है यह one to one function होगा ठीक है उसके बाद अगले वाला जो है टाइप that is on two और surjective function अब on two क्या होता है कि अब function F that is from set A to set B is set to be on two if every element in Y every element in Y element Y in B is an image of some element in X मतलब Y का set B का A कभी element खाली नहीं होगा B के सारे के सारे element connect होंगे A से इतना ध्यान रखिए B में कोई भी खाली element नहीं होगा क्या बोलता है यहाँ यहाँ पर यहाँ देखिए हमेरे textbook में ही देखे रखा है इसकी definition के बाद the image of A can be denoted by F A क्या बोलता है the image of A can be denoted by F of A और F of A क्या बोलता है where Y belongs to B such that Y is equal to F of X for some value of X belongs to A और यह बाद ध्यारन रखना कि यहाँ पर यहाँ पर यह हमें F of A देखे रखा है that is the range okay is called range of X range of A set A के लिए range है range क्या है वह element जो A के elements से connected है उनको हम कहते है range ठीक है तो यहाँ इस तरह से होगा यहाँ देखे रखा है कि note that function from set A to set B is onto क्या बोलके रखा है is onto और बोलके रखा इसका मतलब यह है कि B के सारे element connected है और सारे element connected हो जाएंगे तो यह तो range है न भी यह तो range है तो range क्या हो जाएगी पूरा का पूरा set B हो जाएगी in short range क्या हो जाएगी पूरा set B हो जाए ओके domain code domain अगर पूरी range बन जाए तो on to होगा ठीक है और 11 में क्या होगा on to बोलिए या उसको सर्जेक्ट्य बोलिए और 11 में क्या होता है single connected होते है बस वह बात है ठीक है अब देखिए अगला कुछ अगले इस पर आते हम जो यहां पर connected है एक यह यह प्रक्नेक्ट्ट्प लिए एक एक से जुड़ रहे से जुड़े हैं यह वाला function क्यसा होगा यह one two one hoogu यह one one function होगा ठीक यह one two one function है this one is one to one अगले वाले हम आते हैं प्ने फकार एक इसा है एस पील में देखिंग आप कैसा है फ तो में यह एक हैस्स तो ग्राइडड को यह चोड़ा मतलब कोई फंक्शन बहुट है यहां पर यह पात फूल जिसके लिए यह पात शूट नहीं था इसके लिए यह चू लेखे हो गिया था हमारी on to get definition क्या बोलती है कि सारे element बीके सारे element connect हो जाए तो वह on to होगा तो यह into 11 भी है और on to be है मतलब injective भी है और subjective भी है ठीक है फिर आते हैं f3 पर तीसरे बाले function समझ लोग बहुत अच्छे से एक बार क्योंकि एक्जाम में आपको पूछने वाले कि कौन सा फंक्शन इन्टू है कौन सा अन्टू ही आपको आना चाहिए आगे क्या बोलता है है सarna और क्यों क्या होगत पहली बात तो हमको एलस्मा यह 1 21 नहीं क्यों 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 थे ओर बी यहाग एक ही से प्लेट इस डिस्टींट अलिमन्टемेंटशक में की एकष्ट अपनू फ्रॉंटाइ to be one one if distinct element in a have distinct images in b तो जो अलग-अलग elements से उनकी अलग-अलग image हो मतलब यह सेम हो रहे है सेम हो रहा तो फिर यह नहीं होगा तो यह क्या यह one one नहीं है पहली बात अच्छा on to है क्या बिल्कुल है क्यों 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 कि यहां पर सारे के सारे यह one one क्यों नहीं है देखो यह दो मिलके एक से जोड़ रहा है तो यह one one नहीं है यह one one नहीं है और यह on to भी नहीं क्योंकि b छूड़ गया है यह on to भी नहीं है तो यह दो बाते ध्यान रखो यह दो बाते ध्यान रखो one one क्या होता है और on to क्या होता है यह चीज, बेसिक आपको देखे रखे, उसके बद आपको आगे देखे रखे, रइप्रेज़नों घ्री। बेसंटेशन अपटरू क्या होता है। यह क्या होता है। और अ रप्रेज़नों और यह करते हो। यह पर तो शारी तो पहला वाला आता है यहां पर यह बना दो अधिक हैं और ऊसी तरह से दूसरा भी बना धो और आप ऎहां पर इनको connet करड़ो कि यहां का एक element इदर सेooh तो यह क्या हो गया? एरो डाइग्राम हो तो यह हो गया arrow डाइग्राम उसके बाद में इसमें एक बाद ध्यद्ृ कि कि domain यहां पर यह जो हैं यहां पर यह जो elements आते हैं ठीक जो हुआ यहां पर सपोज मैंने यहां पर जो बुक में देके रखा है 234 देके रखा है 234 लिख देता हूँ और इधर लिख देता हूँ 4916 लिख देता हूँ इसको set A कर देता हूँ इसको set B कर देता हूँ तो यहां पर क्या है? domain क्या है? domain क्या है? domain जो होता है वो set A होता है और इसको हम क्या कहते है इसको हम pre-images कहते है यह pre-images होती है और code domain क्या होता है यहाँ पर code domain क्या होता है code domain set B होता है ठीक हला कि यहाँ पर code domain और range एक ही है यहाँ पर code domain भी है और range भी एक ही है क्योंकि set B जो है पूरा का पूरा connected है तो range भी set B है ठी फिर अगला टाइप आपके लिए बहुत अच्छे से लांगे भूड़ बनाई कि कोई बंदा जो पहली बार लीक पड़ तो क्मर्स बशुक्री बहुत सिंपल अप्रद ऑली से क्या रखाया है इसके अच्छीब क्या करेंगे हम इसको लग देंगे two four फिलिग देंगे three nine और फिलिग देंगे four sixteen तो यह order pair होगे है यह से order pair में लिखते थे खोके तो यहां पर मैं बात करूँ डोमें कों से बात करूंद होगे दोमें कों से होगे जो सरे के सारे first element है two three four और यहां पर range क्या होगी, यहां पर हम range लेंगे, लिखिए range, यहां जो range होगी, that will be 4, 9 and 16, यह आपका domain and range हो गया, ठीक है, उसके बाद में ordered pair में आपको यह clear हो गया है, कि कौन से कंपोनेंट किस तरह से connected होते हैं, यह तो मैंने already आपको पहले भी पढ़ाया था, ठीक है, उसको rule method बोले, या rule method बोलो, या formula method बोलो, अब यहार formula क्या होगा, formula, ओके, formula, अब इसमें देखे, मैंने जो connect किया था, कि 2 का square 4 है, 3 का square 9 है, 4 का square 16 है, तो हम क्या लिखेंगे, हम यहां पर लिखेंगे, y is equals to f of x, तो हम लिखेंगे, लिखेंगे, which is equal to x square, ठीक है, which is equal to x square, मतलब y यहां पर क्या, x square के equal है, मतलब f of x किसके equal, x square के equal है, तो यहां पर इसका formula बन गया, ठीक है, और फिर इसमें domain क्या होगा, इसमें जो domain लिखेंगे, आप, इसमें जो domain होगा, यहां पर लिखते हैं, इसमें जो domain होगा, वो क्या होगा, वो domain होगा, x वाले पूरे elements, और को डोमेंड क्या होगा इस पर को डोमेंड बोली ये रेंज बोली है πολύ कि पूरे वाइवाले एलेमेंट्स एक टेबुलर फॉर्म आपको याद होगा कि मैंने यह एक्सप्रहिंड किया था मैंने मैंने मैं अप्र्यल के इंदर जो मैंे एक्स्प्रहिंड किया था है तो मैंने फिन सारी चीजें आपको सिखाई है, मुझे रखताकि कि आपको आता निहीं है, सबी लोग को आता है ऐसा में परसली करता हूं क्योंकि में Americans किया है ठीक कहीं मैं यह आपको इस ले लो कि यह वो गया इसका टेभयलम इंदी टेछ आँ थे यहां पर ड्लीण कित ले हैं Deb पर बन गया table ठीक है और अम यहां पर सारी lines कितने दाओं इसको बना दो यहां पर यह लिख लो X यह लिख लो आई और इस तरह से lines बना लो 2 को 4 आ जाएगा 3 का 9 आ जाएगा और 4 का 16 इस तरह से होगे यह टेबल में बताते हैं बिल्कुल आपको आराम से करते आएगा इसमें कुछ भी ऐसा नया नहीं है डिफिकल्ट नहीं और एक आखरी जो टाइप है वो क्या है आखरी टाइप है भाईया जैस ग्राफ के ऊपर बताना तो ग्राफ के ऊपर कैसे बताऊगे अभी मैं सपोज ही जो हमने लिखके रखा है इसी को हम ग्रीड लाइन पर ले लेते हैं तो यहां पर अगर मुझे इसको ग्राफ पर बताना है तो मैं कैसे बताऊगा एक काम करते हैं इसको नहीं करते हैं आप एक काम करते हैं इसको मैं ब्लैक ही कर देता हूँ और ग्राफ के ओपर ह ग्राफ किछैने के लिए इस लाइन को आप लगा लो यहां है ठीक है और इसको घुमा लो इसको घुमा कर आप जो स्ट्रेट लाइन हम बोले यक्सिस बोले वह भी बना लेते हैं यहां लिखो जीरो यह हो गया एक में टूकिए थोड़ा ब्लेक कलर लेता है यह टू फोर सिक्स एट टैन ट्वेल फॉर्टीन इधर लिखेंगे टू स्वरी इधर लिखेंगे वन टू थ्री फॉर फाइफ वन का तो नहीं है टू का फोर है तो यह हो जाएगा यहां पर इसक और अगला 416 तो 416 आएगा यहां पर यहोगा 416 ठीक है यह क्या हो गया यह ग्राफ केस्मीं बखो गया ठीक है ग्राफिकल रिप्रेजंटेशन हो गया इस तरह से करना है । यह सारे पांच टैप है जिसमें हम फंक्शन्स को रिप्रेजंट करते हैं ठीक है और ग्राफ आ जब यहां पुट करोगे तो आपको y की वेलिए यहां पर मिल जाएगी, ठीक है, बहुत सिंपल है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, अब बोलता है आगे, evaluation of the function, अब वो कैसे करना है, उसको भी समझ लीजे, जो evaluation of function है, बड़ा आसानी से आप इसको कर सकते हैं, यहां देखे, पहला question में, कुछ examples दो book में देखे रखे, उसमें से कुछ example लेता हूँ, सारे नहीं करवाँगा, सिर्फ दो example करवाता हूँ, इसमें पहला वाला example हमको देखे रखा है, that is, f of x is equal to 2x square minus 3x plus 4, और हमको देखे रखा है, x is equal to 7 and x is equal to minus 3, हमको दो values दिखे लिए इसको निकालना है, तो अगर मैं f of x की जगर 7 लिख दू, तो जहाँ-जहाँ x है मुझे 7 लिख देना है, जहाँ-जहाँ x है मुझे 7 लिख देना है, देखो यहाँ x square था, तो 7 square लिख दे है, x से तो यह 7 लिख दे है, क्या होगा, 2 का 2, 7 square 49, 7, 3,021 plus 4, यह होगा 98 plus 4, minus 21, यह होगा 102 minus 21, तो 81 आ गया, उसी तरह से अगर आप यहाँ पर value put करते हैं, इसकी minus 2t put करते हैं, तो क्या आएगा, यह इसको मैं as it is फिर से हैं लिख लो, कि f of x is equal to 2x square minus 3x plus 4, क्या करेंगे, minus 2t put करना है, तो minus 2t का square, 3 minus 2t plus 4, चलिए, 2 into minus 2 square क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, यह t square, minus minus plus हो गया 60 plus 4, तो f of t क्या आगया, यह जो हमने निकाला, f of minus 2t आया, t नहीं हो गया, minus 2t, एक विटो के, यह हो गया, f of minus 2t, पर यह हो गया, 2 for the 8, 8t square plus 60 plus 4, तो यह इस तरह से है, कुछ भी इस पर difficult नहीं है, ठीक है, ऐसी आपकी टेक्सबूक में देके रखाएगा, बाकी के जो questions है उसको बिल्कुल करके देखिए, ठीक है, अगला जो वीडियो आएगा, उसके अंदर हम some fundamental functions के बारे में देखेंगे, जो basic functions है, क्योंकि यह बहुत फिर पूरा उसी में हम explain करेंगे, और उसके बाद हम फिर exercise करेंगे, exercise में कोई बहुत जादा time नहीं रगेगा, exercise बहुत quickly हो ज्रीक में झाई बहुत